Good morning student, let's start the next topic that is air. आज हम air के बारे में पढ़ेंगे। स्टूडेंट आपको पता है air क्या होती है? बहुत सारी गैसेस का मिक्सचर है, that is car जैसे carbon dioxide, oxygen, nitrogen, helium, argon, ठीक है, इन सब गैसेस का जो है वो मिक्सचर होती है। It contains, अब इसमें क्या क्या पाया जाता है? Nitrogen, oxygen, carbon dioxide, water vapours and dust particles. Student ये जो ब्लैंक और ये सब जो है it forms a blanket around the earth. ये सब गैसेस क्या है मिलके अर्थ के अराउंड आसपास एक ब्लैंकेट सा बना लेती है जिसको हम क्या बोलते हैं? एटमॉस्फेयर। यहाँ पे आपको ये अर्थ का कंपोजिशन, air की कंपोजिशन बताई हुई है स्टूडेंट की 78.09% नाइट्रोजन होती है, 21% अप्रॉक्सीमेटली ऑक्सीजन होती है और बाकी जितना परसेंट रह गया स्टूडेंट 0.97% वो क्या होती है? अदर गैसेस, जिसमें कौन कौन सी गैस आती है? Carbon dioxide, helium, argon, neon, ammonia, ठीक है। सो ये बाकी गैसेस जो है ये क्या है? Air का composition composition. Next is the usefulness of the air. अब air का क्या क्या यूजेस है? Earth is the only planet in our solar system which has atmosphere. Student सिर्फ एक अर्थ ही ऐसा प्लेनेट है जहाँ पे एटमॉस्फेयर जो गैसेस है, air है, वो प्रेजेंट है। It is very important to support life. और आपको पता है अगर air नहीं होगी तो हम जो है सांस भी नहीं ले पाएंगे, ठीक है। सो ये, ये क्या करती है? लाइफ को सपोर्ट करती है। Because first one, atmosphere prevent the escape of the heat from the earth into the space. Atmosphere क्या करता है? हीट को, जो अर्थ की हीट होती है उसको बच निकलने से रोकता है। Next is the oxygen in the air essentially required for the respiration by the organism. Oxygen जो है हम सांस लेते हैं, हमारी बॉडी में जितनी केमिकल रिएक्शंस होती है सब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती है, that is the respiration. So respiration के लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। It is use to oxidize food to liberate energy. हमारा जो फूड ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, that is also in the presence of oxygen oxidize होता है फूड, ठीक है, ताकि तभी हमें एनर्जी रिलीज होती है उसमें से। We can live without food for several days. हम कई दिन बिना खाना खाए तो रह सकते हैं, बिना पानी के भी रह सकते हैं कुछ घंटे, लेकिन ऑक्सीजन के बिना जो है हम एक मिनट से ज़्यादा भी नहीं रह सकते। नेक्स्ट जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कौन लेता है स्टूडेंट? प्लांट्स। सो प्लांट्स के लिए जो है बहुत ज़रूरी है क्योंकि प्लांट्स लेंगे तभी वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस, that is अपने खाना बनाने का जो प्रोसेस है वो कर पाएंगे, ठीक है। और अगर प्लांट सर्वाइव करेंगे तभी तो हम सर्वाइव करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन जो होती है air में students that is converted into ammonium salt में कन्वर्ट हो जाती है। ये जो सॉल्ट्स होते हैं वो जो है प्रोटीन्स बनाने में, सिंथेसिस होता है बनाना, सिर्फ प्रोटीन्स बनाने में मदद करते हैं। प्रोटीन्स जो है वो हमें लिविंग ऑर्गेनिज्म को चाहिए होती है बढ़ने के लिए, ठीक है। एंड जो भी हमारे बॉडी के पार्ट डैमेज हो जाते हैं उनको दोबारा रिपेयर करने में या बिल्ड करने में जो है प्रोटीन्स का बहुत ज़्यादा रोल होता है, जो हमें किससे किससे मिलता है? Indirectly from the nitrogen.
नेक्स्ट है air also help in the dispersal of the seed. हवा से ही जो है सीड्स का बिखराव पॉसिबल होता है, फ्रूट्स का बिखराव and in the pollination of the flowers, जो रिप्रोडक्शन होता है, फर्टिलाइजेशन होती है फ्लावर्स की, वो भी air के थ्रू पॉसिबल होती है। नेक्स्ट जो ओजोन लेयर होती है स्टूडेंट एटमॉस्फेयर में, वो एक हमारे अर्थ के ऊपर एक ब्लैंकेट का काम करती है, क्योंकि ये क्या करती है, हमें हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, जो अर्थ पे अर्थ पे आने से रोकती है उनको, ठीक है। सो the ultraviolet rays जो है वो बहुत ही हार्मफुल रेज होती है स्टूडेंट्स लिविंग ऑर्गेनिज्म से, इससे जो है कैंसर होने का मेनली खतरा होता है। सो ये जो ओजोन लेयर प्रेजेंट होती है हमारे एटमॉस्फेयर में, ये हमें जो यूवी रेज है, हार्मफुल यूवी रेज, उनसे बचाती है। नेक्स्ट है cycling of gases. Air mister student both होते हैं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। ऑक्सीजन जो है वो ऑर्गेनिज्म यूज़ करते हैं रेस्पिरेशन के लिए, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट यूज़ करते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए। दस ये जो साइक्लिंग है ऑक्सीजन और carbon dioxide, there is a cycling, ये एक साइकिल सा बना रहता है एटमॉस्फेयर में। ये जो है मेंटेन करता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का बैलेंस नेचर में। Excessive cutting of forest, increasing human population, increasing the number of industry vehicle as well as excessive use of fossil fuel are all adding up to a carbon dioxide volume in the atmosphere. This is leading to global warming. Student जब बहुत ज़्यादा एक्सेसिव एक्सेस में ही ज़्यादा ही फॉरेस्ट की कटिंग होगी, ह्यूमिलेशन ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ेगी, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ का बढ़ना, व्हीकल्स का बढ़ना, ये सब और फॉसिल फ्यूल्स का यूज़ होना ज़्यादा से ज़्यादा, ये सब क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ाता है। और स्टूडेंट जब कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी तो इसका सीधा प्रभाव कहाँ पड़ेगा, ग्लोबल वार्मिंग पे, क्योंकि ये इनडायरेक्टली ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाता है, ठीक है। ये देखो, ये आपको पिक में दिखाया गया है, इंडस्ट्री से कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, पेड़ों से कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं, ऑक्सीजन निकल रही है, ये तो बैलेंस हो गया, ठीक है। एनिमल कार्बन डाइऑक्साइड दे रहा है, पेड़ से ऑक्सीजन ले रहा है, ठीक है। फ्यूल्स के बर्न होने से यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है, जो पेड़ ले रहे हैं, इन टर्म्स ऑक्सीजन दे रहे हैं। तो इसी तरीके से ह्यूमंस है, ठीक है। तो ये जो साइकिल है गैसेस का नेचर में चलता रहता है। Next is a wind. Wind का मतलब क्या है, चलती हुई हवा, बहती हुई हवा, ठीक है। You can feel the wind and see it move trees, branches and other things. आपको विंड फील होती होगी, ठीक है। आप पेड़ों की शाखाओं को देखो, वो हिलते हुए नज़र आते हैं, और और भी चीज़ें जो हैं, जैसे कपड़े डाले हैं आपने सूखने के लिए, तो वो भी हिलते हुए नज़र आते हैं। वो क्या शो करते हैं, there is wind. Wind जो है वो जेंटल भी हो सकती है, धीरे धीरे बहती हुई हवा भी हो सकती है, जैसे कूल ब्रीज़ हो गया, ठीक है। या फिर बहुत तेज़ हवा जो चलती है उसको क्या बोलते हैं, हरिकेन।
Wind is caused when sun heats the air near the earth surface. हवा uh, कैसे कॉज होती है, कैसे बनती है? जब सन की, when sun heats the air, जब जो सन है air को हीट करता है अर्थ सरफेस पे, तो जो हॉट air होती है स्टूडेंट, जो अर्थ के पास की जो हवा होगी वो क्या होगी, ऊपर जाएगी। ऊपर जाके हॉट air वो क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी एंड कम्स डाउन, और फिर से कहाँ आ जाएगी, नीचे आ जाएगी। एंड नीचे से ठंडी and occupies the space left by the hot air. क्या होता है स्टूडेंट, जैसे ये जो है पानी के ऊपर की हवा क्या होगी, सन की हीट से गर्म होगी, ये ऊपर जाएगी, ऊपर जाके ठंडी हो जाएगी, ठीक है। और नीचे से जो हॉट air ऊपर गई उसकी जगह फिर से कौन लेगा, कूल air, ठीक है। सो इस तरीके से ये भी साइकिल जो है वो चलता जाता है। स्ट्रॉन्ग विंड और गेल कैन अपरूट ट्रीज। अगर बहुत तेज़ स्टूडेंट्स हवा आए तो आपने सुना भी होगा कि तूफान आ जाए तो क्या होता है, इवन कि पेड़ भी उखड़ जाते हैं, अपरूट हो जाते हैं। हरिकेन से क्या होता है, बिल्डिंग्स भी डैमेज हो जाती हैं, electric poles and disrupts the transport system जो है ये सब कुछ ख़राब हो जाता है अगर तूफान आ जाए तो। नेक्स्ट है wind causes spreading of the air pollutant. Wind की वजह से ही air पॉल्यूटेंट भी स्प्रेड होते हैं। During winter smoke release from the factories accumulates in the air and form smoke with condensing water vapours and suspended particles. सर्दियों में क्या होता है स्टूडेंट, जो स्मोक रिलीज़ होती है फैक्ट्री से वो air में इकट्ठी हो जाती है और जिसकी वजह से क्या होता है स्मोक, ऐसा देखो धुंधला सा आपको जो है सारा एनवायरनमेंट नज़र आने शुरू हो जाता है। With condensing water vapours and suspended particle. Suspended particle मतलब हवा के अंदर ही जो है धूल के कण जो है वो रहते हैं। और ये जो स्मोक है वो उससे क्या होता है, हमारे गले पे इफ़ेक्ट होता है, हमारे गला जो है चौक होना चौक होना शुरू हो जाता है और आँखों से पानी आना शुरू हो जाता है, ठीक है। ये तो आपको अक्सर दिवाली के बाद ऐसा ही माहौल जो है वो नज़र आता है। Now wind can change weather. Wind से स्टूडेंट वेदर भी चेंज होता है। A hot can can turn cooler. एक गर्म दिन जो है ठंडे दिन में बदल सकता है अगर जो हवा है that blow down from a cool area, हवा जो है एक ठंडे एरिया से आ रही हो, और एक कूल डे जो है वो गर्म हो सकता है अगर हवा जो है अवे, अगर जो हवा है, ठीक है, if wind blows from the away the cloud and sun rays reach the earth surface. Wind जो है क्लाउड्स को दूर भगा दे और सन रेज जो है अर्थ पे पहुँच जाए पहुँच जाए तो क्या होगा, एक ठंडा दिन भी गर्म हो जाएगा। Wind help in the dispersal of seeds and in the pollination. Student जो विंड है, ठीक है, वो सीड्स के बिखराव के लिए, डिस्पर्सल के लिए जो है हेल्प करती है। And in the pollination, pollination क्या होता है स्टूडेंट, यही फ्लावर्स की फर्टिलाइजेशन होना, ठीक है, दैट इज़ द पॉलिनेशन, ठीक है। सो इसमें भी जो है विंड जो है वो हेल्प करती है। That's it.